India finally आज मैच जीता और Australia को हराया। Australia को हराना बहुत जरूरी था। Australia यही Australia था जिसके वजह से हम हिंदुस्तानी 19 नवंबर के रात भर दुखी में थे, रात भर दुखी में थे। और ये पैट कमिंस ने कहा था कि क्राउड को शांत कराने का आनंद ही कुछ और है। मिचेल मार्श, इन्होंने कहा था कि नेक्स्ट मैच तो हम जीतेंगे ही और India से अच्छा ओपोनेंट और कौन होगा। आज जवाब मिला कि India से अच्छा ओपोनेंट सीरियसली कोई नहीं होगा। India तुमको बाहर करने, बाहर का रास्ता दिखा देगा। बस कल किसी तरह से afganisthan मैच जीत जाए। अगर कल afganisthan मैच जीत गया तो जो 19 नवंबर को हिंदुस्तानियों के साथ हुआ था, रात में नींद नहीं आया था, बस वही चीज़ आप ऑस्ट्रेलियन के साथ होगा कल के दिन, कि उन लोगों को नींद नहीं आएगा। Rohit Sharma क्या लाजवाब खेला। Rohit Sharma तो आज ऐसे गुस्से में खेल रहा था, लग रहा था कि Australia से कूट कूट के बदला लेना। आज Rohit Sharma उतरा ही था बदला लेने के लिए। मिचेल स्टार्क, पैट कमिंस जो आ रहा था दिखा रहा था कि तुम्हारा औकात यही है, तुम गली कूचे के बॉलर हो मेरे सामने। Rohit Sharma हैट्स ऑफ, क्या मारा, क्या जबरदस्त खेला Rohit Sharma. 28 रन दिया मिचेल स्टार्क के बॉल पे, 28 run. Next over Pat Cummins आया, फिर उसके बाद स्टोनिस आया, सबको पेले जा रहा था Rohit Sharma. बेचारा Rohit Sharma सेंचुरी से चूक गया, लेकिन Rohit Sharma आज दिखा दिया कि सबसे आगे टीम है। अगर वो चाहता तो आसानी से सेंचुरी बना सकता था, लेकिन Rohit Sharma सबसे पहले टीम को रखा। हालांकि India की तरफ से सभी लोग अच्छा खेला, सभी लोग, ऋषभ पंत भी अच्छा खेला, शिवम दुबे भी अच्छा खेले, हार्दिक पांड्या भी अच्छा करा, सूर्या भी अच्छा करा, सभी लोग छोटा-छोटा कंट्रीब्यूशन दिया और एक अच्छा कंट्रीब्यूशन जो था वो Rohit Sharma ने दिया। India के तरफ से बॉलिंग अच्छा हुआ, बॉलिंग भी India ने अच्छा किया। ट्रेविस हेड फिर से एक बार हेडेक बन गया था हिंदुस्तानियों के लिए फिर से, बट आज वो लास्ट में फाइनली आउट हुआ, फाइनली आउट हुआ। Kuldeep यादव और अक्षर पटेल का जो बॉलिंग था वो बहुत इंपॉर्टेंट फेज था। जो 12 से 15 ओवर के बीच का जो फेज था अक्षर पटेल और Kuldeep यादव का, वो बहुत इंपॉर्टेंट था, क्योंकि उस समय लग रहा था 12 ओवर तक लग रहा था कि Australia जो है वो मैच में पूरी तरह से है और India पीछे है। बट उस समय Kuldeep, उस समय bumrah का बॉलिंग बचा हुआ था और Arshdeep का भी बॉलिंग बचा हुआ था, और लास्ट में जो देखा जा रहा था कि रिवर्स स्विंग हो रहा था, तो इसलिए मैच में हिंदुस्तान तो था और ये लग ही रहा था कि जैसे ही ट्रेविस हेड आउट होगा मैच पूरी तरह से India के पकड़ में आ जाएगा, और वैसा ही हुआ। जैसे ही ट्रेविस हेड आउट हुआ मैच में पूरी तरह से India आ गया और Australia आउट हो गया उसी समय। Australia आज 25 या 26 रन से हारा, मजा आ गया। 50 रन से हारता तो और मजा आता, बट जो भी हो Australia को हराना बहुत जरूरी था। Australia वाले बहुत घमंड में थे। अब बस कल किसी तरह से afganisthan जीत जाए और पूरी तरह से Australia को बाहर निकाल दिया जाए world cup से। अब India का सेमीफाइनल मैच इंग्लैंड से होने वाला है और इंग्लैंड यही इंग्लैंड है जो 2022 में India को सेमीफाइनल में हराया था।
इस बार मौका है कि हिंदुस्तान, India सभी से बदला ले। India इस बार सेमीफाइनल में इंग्लैंड को हरा के 2022 का बदला ले, इसके बाद फाइनल में जाए और world cup जीत के लाए। world cup जीत के लाए जो दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार तेईस में हम लोग चूक गए थे 19 नवंबर को। फाइनल में पहुंच के एकदम ताबड़तोड़ परफॉर्मेंस दे के अब फाइनल में हम लोग हार गए थे। वो दिन सीरियसली हम लोग कभी नहीं भूलेंगे, लेकिन उस चीज़ का भरपाई इस बार 2024 के world cup फाइनल में हम लोग करेंगे। लेकिन उससे पहले इंग्लैंड को हम लोगों को हराना है, किसी भी तरह से इंग्लैंड को हराना है।